दो मुझे इसके अंदर एक तो पॉजिटिव और एक निगेटिव न्यूज़ लगी है। अगर इस वीडियो को आप दिल से समझोगे तो आप खुद ब खुद डिसीजन लेना और आपको देखना है कि भाई हमें मार्केट में वो चीज़ें पता लगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं deep search 6 और आज बात करेंगे हम Vodafone idea की। सर देखो सर, आज मैं अपने स्टूडियो के बाहर बैठा हूँ, यानी कि मैंने जहाँ स्टूडियो बनाया उसके बाहर बैठकर आपको ये वीडियो बना रहा हूँ और काफ़ी ठंड है। और आज मेरा मकसद आपको Vodafone idea को समझाने का है, क्योंकि दो मुझे इसके अंदर एक तो पॉजिटिव और एक निगेटिव न्यूज़ लगी है। अगर इस वीडियो को आप दिल से समझोगे तो आप खुद ब खुद डिसीजन लेना और आपको देखना है कि भाई हमें मार्केट में वो चीज़ें पता लगे जो चीज़ें किसी भी शेयर के लिए अच्छा हो सकती है। तो ये आज की वीडियो को आप दिमाग से समझना सर। इससे पहले मैं आपको एक चीज़ समझाऊं कि जो चीज़ें हमें आती हैं, हमें धीरे धीरे उसके ऊपर निरंतर वर्क करना है और फिर आगे की तरफ बढ़ना है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि शेयर मार्केट में कुछ चीज़ें हमें समझनी पड़ती है और उसे समझकर हमें वर्क करना पड़ता है, और बिना समझे हम किसी के कहने में किसी को शेयरों को लेंगे तो वो नुकसान कर देगा। इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। देखो सर, छोटा बच्चा होता है जब स्कूल जाता है, सबसे पहले मैडम उसको जब उसकी गिनती सिखाती है तो एक से लेकर पाँच या दस तक सिखाती है। भाई निरंतर वर्क एक से दस तक चलेगा, एक दो तीन चार दस। उसके बाद दस तक उसे पूरा आ जाता है। फिर इसके बाद क्या होता है, बीस तक, दस से बीस तक, फिर तीस तक, इस तरीके से सौ तक हो जाता है। ए बी सी डी भी ऐसी होती है, पहाड़े भी ऐसी होते हैं। अब इसी तरीके से आप देखना कि पुराने लोग जो होते थे, आप आपके घर में आपकी दादी अम्मा, बहुत पुराने पुराने लोग होते थे जिनको ज़्यादा गिनती नहीं आती, लेकिन उनको आती थी सिर्फ दस तक। तो उनको दस दस करके वो गड्डी बना लेते थे और उसको फिर बाद में गिन कर वो अपना पूरा कर लेते थे, भाई इतने पैसे हो गए, इतनी चीज़ हो गई। क्या होता था उसके अंदर, वो सक्सेस हो जाते थे। आता कुछ नहीं था उन्हें, लेकिन उनको दस तक तो आता था ना। इसी तरीके से शेयर मार्केट है, जितना आपको आता है आप उतना प्रॉफिट लीजिए, फिर उसमें और अध्ययन कीजिए, ऐसे आपकी चीज़ें आगे तक बढ़ती जाएंगी। समझ में आ गया ना? तो ये बहुत भारी काम नहीं है, पर यहाँ पर अपने दिमाग को हमें अच्छा करना है। देखो सर, अब Vodafone idea की बात करेंगे। सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि हमारे देश के केंद्रीय रेलवे मंत्री, दूरसंचार मंत्री और आईटी मंत्री कौन है? हमारे हैं अश्विनी वैष्णव जी। जब भी आप किसी भी चीज़ के अध्ययन करें तो उसके एमडी या उसके बारे में जाने कि भाई कौन-कौन लोग हैं उनके अंदर, उससे क्या होगा, एक तो आपका दिमाग बढ़ेगा, सोचने की शक्ति बढ़ेगी। तो मैंने आपको बता दिया, हमारे रेलवे, दूरसंचार मंत्री और आईटी मंत्री जो हैं अश्विनी वैष्णव जी हैं, और उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बता दिया, एक पॉजिटिव संकेत दे दी, ये मुझे पॉजिटिव लग रहा है। देखो सर, उन्होंने कहा है कि Vodafone idea अपने फंड यानी धन यानी कि फंडिंग के लिए हर संभव प्रयास कर रहा है और ईमानदारी से वो प्रयास कर रहा है। भाई वो कह रहे हैं ईमानदारी से वो प्रयास कर रहा है, इसका मतलब कि अश्विनी वैष्णव जी ने हमें बता दिया कि Vodafone idea धन के लिए निरंतर वर्क कर रहा है। और वो ये भी कह रहे हैं कि वो निरंतर नियमित रूप से Vodafone idea सरकार को अपने फंड जुटाने की चीज़ों को बताता जा रहा है, मतलब वो प्रयास कर रहा है और सरकार को भी इसके बारे में बता रहा है। तो यहाँ से आपको लगा ये कि ये फंड कहीं ना कहीं से तो भाई ले आएगा फिर, जब इस तरह से बता रहा है। पर ये प्रयास है, आपको ये भी समझना है ना, तो दोनों तरफ लेकर आपको समझना है। अब मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो हमारे अक्षय मुद्रा जी, उन्होंने कहा था कि दिसंबर तक वो फंड की चीज़ों को पूरा कर लेंगे, ये आपको याद है। और जब वो फंड की चीज़ों के बारे में बता देंगे कि हम फंड ले आएंगे, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद बैंक जो हैं इनको फिर से वित्तीय पोषित करता, यानी कि वो ऋण देने के लिए तैयार हो जाता। पर क्या हुआ, दिसंबर में वो उन चीज़ों में विफल हो गए, सफल नहीं हुए, फाइनल नहीं हुआ। तो ये भी आपको समझना है। अमेरिका के कई निवेशकों से और अमेरिका के किसी वित्तीय चीज़ों के साथ इसको बीस हज़ार करोड़ रुपए जुटाने थे, तो वो भी अभी तक इसका फाइनल नहीं हुआ, उसमें भी अभी असफल रहा है। तो ये एक तरह से निगेटिव है। कंपनी के ऊपर काफ़ी कर्जा है और आपको पता है कि इस कर्जे को पूरा करने के लिए किसी धैर्यवान निवेशक की ज़रूरत है। फिर इसको ना इतना बड़ा कर्जा, फिर अभी क्वार्टर थ्री भी आने वाला है, तो ये भी आपको समझना है। तो ये भी एक इसके अंदर इफेक्ट निगेटिव डाल रहा है। दूसरा, इसके जो पार्टनर हैं, जो इसके अंदर पीएलसी हैं यूके वाले, वोडाफोन, और इंडिया के कौन है, आदित्य बिरला ग्रुप, तो Vodafone idea हो गया। तो वो तो धन से जूझ रहे हैं, व्यक्तिगत पूंजी या व्यक्तिगत व्यय के लिए पूंजी जुटाने के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अभी तक Vodafone idea ने जो विक्रेता होते हैं फाइव जी नेटवर्क के लिए उपकरण होते हैं, उनकी चीज़ों के साथ अभी ये पूर्णतया संभव तरीके से उतरे नहीं हैं और किसी भी सौदे को इन्होंने अभी तक, किसी भी फाइव जी उपकरण के सौदे को, नेटवर्क को इन्होंने अभी तक के सील नहीं किया, यानी कि अभी कोई फाइनल नहीं किया है। तो ये भी आपको समझना, जब ये चीज़ें होंगी तभी फाइव जी आएगा, है ना। उधर आपको समझना है कि बीएसएनएल बड़ी शिद्दत से भाई चलता जा रहा है, अब बीएसएनएल तेज़ी के साथ चल रहा है, तो फिर आपको ये भी समझना है। तो अब आपको इस वीडियो से क्या समझ में आया मुझे ज़रूर समझा देना, है ना, मुझे समझा देना एक बार कि आपको इस वीडियो से क्या समझ में आया। एक बात और, मेरा एक दूसरा चैनल है जिसके अंदर आज आपको N H P C, H F C L, B S N L क्यों लिस्ट नहीं है, क्या चीज़ें हैं उसके बारे में, और टाटा स्टील की क्या मंशा है उसके बारे में मैंने वीडियो बनाई है, आज रात को आएगी आठ बजे के बाद, उसे भी ज़रूर देख लेना। तो फिर मिलेंगे आपसे इन वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।